नमस्ते बच्चों, कक्षा नौ, विषय गणित और प्रश्नावली अपने शुरू कर रखी है नौ पॉइंट दो। इसका एक भाग अपने पहले कर चुके हैं और दूसरा भाग अपने शुरू करें चौथे क्वेश्चन से। तो देखो चौथा क्वेश्चन क्या दे रखा है कि आकृति अपने को दे रखी है, पी है जो समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में कोई स्थित बिंदु है, अपने को ये प्रूव करना है। समांतर चतुर्भुज दे रखा है, बाकी सारा अपने को क्या करना है, प्रूव करना है। तो देखो अपने क्या करते हैं, पहले अपनी रचना की कि पी से होकर ए बी के समांतर कोई रेखा अपने ये वाली रेखा खींच ली एम पी एन, मैंने पहले ही खींच के रख ली, तो ये रेखा खींचनी बाद में, बाकी आकृति अपने को दे रखी है। तो देखो अपने को क्या है दे रखा है कि ये समांतर चतुर्भुज है, तो समांतर चतुर्भुज है तो ए बी क्या होगा, समांतर होगा डी सी के, तो ये इसके समांतर ही रेखा खींची है, अपनी भी रचना की है, तो ए बी समांतर होगा एम एन के। ये अपनी रचना की है, यहाँ पे समीकरण नंबर एक लिख के यहाँ पे लिख दोगे रचना से कि ये हमने क्या की है, रचना की है। तो ए एम जो समांतर है वो डी सी के, क्योंकि ये इसके भी समांतर है तो ये इसके भी समांतर है कि ए भी समांतर है एम एन, ठीक है। और ए जो ए एम हो गया फिर वो समांतर इसके भी हो गया, ये पूरी भुजा के भी तो समांतर हो गया ना, तो ए एम समांतर हो गया बी एन के, कि ये अपनी रचना से ही है सारा, कि इसके समांतर ही खींची है। बी एन के समांतर क्यों हो गया, क्योंकि वैसे तो ए डी समांतर बी सी भी है, बाकी हमने रचना भी इसी अकॉर्डिंग की है, ठीक है। अब देखो समीकरण एक व दो से, इक्वेशन एक व दो से क्या हो गया कि ये त्रिभुज इस, इस चतुर्भुज की बात करें तो ये इसके समांतर, ये इसके समांतर है, तो ये चतुर्भुज ए बी एम एन ये क्या हो गया, एक समांतर चतुर्भुज हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया, वही बात होगी। तो फिर ये समांतर चतुर्भुज में देखो ये वाला त्रिभुज बन रहा है, इसी आधार पर बन रहा है। बात समझ के होगी मैं क्या कहना चाहती हूँ कि जो एरिया होगा त्रिभुज ए बी पी का, कि ए बी पी का वो क्या होगा, एक बटा में दो होगा एरिया किसका, इस चतुर्भुज का ए बी एम एन का, ए बी एम एन का क्या होगा, एक बटा में दो होगा, समीकरण नंबर दो तीन सॉरी। तो ये एक ही आधार पर बने हैं, यहाँ पे लाइन लिख सकती हो कि एक ही आधार पर बने त्रिभुज व चतुर्भुज के क्षेत्रफल में यही संबंध होता है। अब ये तो अपने ऊपर की बात की, यही बात सेम नीचे की कर सकते हो या फिर सीधा लिख सकते हो इसी प्रकार। लिखना है तो दो चार लाइनें हैं, लिखोगे तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। मैं सीधा डायरेक्ट लिख रही हूँ, आपको समझ में आ गया होगा ये चीज भी, ये इसके समांतर है, ये इसके समांतर है, तो ये भी क्या होगा, एक समांतर चतुर्भुज होगा, समांतर चतुर्भुज होगा। तो फिर इसी प्रकार क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ पीसीडी का, पीसीडी का क्या हो जाएगा, एक बटा में दो एरिया किसका, इसका सी डी एम एन का, सी डी एम एन का। समीकरण नंबर क्या बन गई अपने पास, चार, ये बन गई समीकरण नंबर चार। अब क्या करें, तीन व चार दोनों का ऐड कर दें, उसी तरह इक्वेशन तीन प्लस इक्वेशन चार, तो क्या हो जाएगा, एरिया ए पी बी का प्लस एरिया पी सी डी का इक्वल टू एक बटा में दो area A B M N और प्लस एक बटा में दो एरिया क्या सी डी एम एन, ठीक है। ये वाली चीज तो सेम है, अपने को यही चाहिए, सेम की सेम लिख दी, A P B plus area P C D equal to ये क्या हो गया? ए बी एम एन ये वाला हो गया, ये नीचे वाला हो गया, दोनों का ऐड किए तो पूरा बन गया ना। तो एक बटा में दो एरिया किसका हो गया? ए बी सी डी का। तो पहली चीज़ जो प्रूव करनी थी वो अपने पास आ गई। अब अपने को प्रूव करनी है दूसरी चीज़। दूसरी चीज़ कैसे प्रूव होगी तो देखो, दूसरी चीज़ प्रूव करने के लिए अपने, अब पहले तो रेखा इस अकॉर्डिंग खींची थी, अब दोबारा से अपने डायग्राम बनाते हैं, उसके लिए अपने को रेखा दूसरी अकॉर्डिंग खींचनी पड़ेगी। जैसे ये अपने पास है ए बी सी डी, ठीक है? यहाँ पे रेखा आपने खींचनी पड़ेगी, पहले तो यहाँ पे कोई बिंदु पी ले लो, वही बात वैसे ही बिंदु पी ले लिया, ये बिंदु पी है। अब रेखा कैसे खींची? इस प्रकार खींची। अब इस प्रकार रेखा खींचेंगे, सेम यही प्रोसेस करेंगे दोबारा से, सेम कि ये इसके समांतर, पहले तो ये चतुर्भुज बन गया ये वाला, कि ये इसके समांतर है, यहाँ पे कोई बिंदु दे दो, वही बात यहाँ पे बिंदु दे दिया जैसे आर और यहाँ पे क्यू, कि ए क्यू समांतर है। सेकंड के लिए करना है कि ए क्यू समांतर है डी आर के, ए डी समांतर है क्यू आर के, तो ये क्या हो गया जो है चतुर्भुज ए डी आर क्यू, ये क्या हो गया एक समांतर चतुर्भुज हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया। तो फिर क्या होगा, ए, जो एरिया होगा इस त्रिभुज का ए डी पी का, ए डी पी का वो क्या होगा एक बटा में दो एरिया इस चतुर्भुज का ए ए क्यू आर डी का, समीकरण नंबर पांच। फिर इसी तरह इसका आ जाएगा कि area of B C P का क्या होगा एक बटा में दो एरिया इस चतुर्भुज का B C R Q, B C R Q, समीकरण नंबर छह। क्या करो इक्वेशन पांच व छह का ऐड कर दो, एक इक्वेशन पांच व छह का क्या कर दो ऐड कर दो, ऐड करते हैं अपने, तो ये वाली चीज इधर वाली तो वैसी की वैसी आ जाएगी, area A D P plus area B C P, यही हमें चाहिए था। ये वाला देखो एक बटा में दो, यहाँ पे इस साइड देखो क्या लिख रहे हैं अपने, इस साइड जो लिख रहे हैं वो क्या है, अपने तो चतुर्भुज निकाल रहे हैं कि एक बटा में दो एरिया किसका है ए क्यू आर डी का, प्लस एक बटा में दो एरिया किसका है बी सी आर क्यू का। अपने को क्या चाहिए ए पी बी और P C D, A P B और P C D, A P B का एरिया किसके बराबर आया एक बटा में दो ए बी सी डी के, एक बटा में दो ए बी सी डी का आधा आया, एक बटा दो ए बी एम एन का आया। तो अपने को अब इनको बराबर सिद्ध कर दें तो उसके बराबर आ जाएगा। तो इसको पूरे को अपने क्या लिख सकते हैं, नहीं तो अपने ऐसे कर सकते हैं, ये पूरा क्या हो गया ये वाला आधा और ये वाला आधा मिलके पूरा हो गया ना, एरिया किसका हो गया ए बी सी डी का। अब एक बटा में दो ए बी सी डी किसके बराबर है, इसके बराबर है, इसको समीकरण स्टार दे दो, यहाँ पे कुछ नहीं तो स्टार से अपने ये वाली चीज इसके बराबर लिख सकते हैं। समझ गए होगे आप, इसके बराबर ये वाली चीज यहाँ पे आ जाएगी पूरी की पूरी। तो आपका ये क्वेश्चन नंबर जो चार है ये पूरा हुआ, तीसरा और चौथा। इसके बाद देखो पांचवा क्वेश्चन, क्या दे रखा है कि P Q R S P Q R S और ए बी आर एस ये एक समांतर चतुर्भुज है। एक्स भुजा बी आर पर स्थित कोई बिंदु है, इस प्रकार के अपने को दर्शाना है कि ये एरिया इक्वल है। इस एरिया को इक्वल दर्शाने के लिए वही बात अपने पहले करेंगे कि दो समांतर चतुर्भुज जो एक ही आधार पर बने हो। अब तक तो अपने त्रिभुजों की बात कर रहे थे कि एक ही आधार पर कोई एक चतुर्भुज बना है और एक त्रिभुज बना है तो उनका क्षेत्रफल क्या होता है? आधा होता है, लेकिन एक ही आधार पर दो चतुर्भुज बने हो। तो ये चतुर्भुज इस पर है, ये चतुर्भुज भी इसी आधार पर है, एस आर पर है ना, दोनों एक ही आधार पर है। तो यहाँ पे लाइन लिखोगे, एक ही आधार पर बने चतुर्भुजों का क्षेत्रफल क्या होता है? समांतर होता है। तो area of P Q R S क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा area of A B R S के। समीकरण नंबर एक जो प्रूव करना था वो भी हो गया। बस एक ही लाइन से आपको लाइन लिखनी है कि समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस और ए बी आर एस एक ही आधार आर एस पर बने हैं, इसीलिए ये क्या होंगे? बराबर होंगे, क्योंकि एक ही आधार पर बनने वाले समांतर चतुर्भुजों का क्षेत्रफल बराबर होता है। अब अपने को दूसरा प्रूव करना है ये वाली चीज, ठीक है। अब देखो ए एक्स ए एक्स एस ये वाला है और तो ए बी आर एस और ए एक्स एस क्या है? एक ही आधार पर बने हैं दोनों। एक ही आधार पर बने होने के कारण क्या होगा? एरिया ऑफ़ जो होगा ए एक्स एस का वो क्या होगा? एक बटा में दो एरिया ऑफ़ किसके बराबर होगा? ए बी आर एस के समीकरण नंबर दो। ये वाला ए बी आर एस और ए एक्स एस एक ही आधार पर बने हैं। लेकिन समीकरण एक से इक्वेशन एक क्या कहती है कि जो एरिया है ए बी आर एस का वो किसके बराबर है? Area P Q R S के। इसकी जगह अपने ये लिख सकते हैं। तो area of A X X क्या है? एक बटा में दो area P Q R S. यही अपने को प्रूव करना था। बिल्कुल इजी सा आपका क्वेश्चन था ये पांचवा। इसके बाद देखो छठा और लास्ट क्वेश्चन है आपका इसका। तो क्या दे रखा है कि एक जो किसान है उसके पास क्या है? समांतर चतुर्भुज है पी क्यू आर एस के रूप में एक खेत है। पी क्यू आर एस के रूप में खेत है। उसने क्या किया है? आर एस पर स्थित कोई बिंदु कोई बिंदु है ए लिया और उसे पी व क्यू से मिला दिया। खेत कितने भागों में विभाजित हो गया? एक, दो, तीन भागों में। और इन भागों के आकार क्या है? इन भागों के आकार क्या है? त्रिभुजाकार है। तो वह किसान क्या है? खेत में गेहूँ और दालें बराबर बराबर भागों में अलग अलग बोना चाहता है, तो वैसा क्या करे? तो देखो खेत कितने भागों में विभाजित हो गया, अपने को दिख रहा है एक, दो, तीन। यहाँ पे लिख दोगे तीन भागों में। कौन सा? त्रिभुज A S P A S P, दूसरा त्रिभुज पी क्यू ए और तीसरा त्रिभुज ए क्यू आर। एक त्रिभुज ये बन गया, एक ये बन गया, एक त्रिभुज ये बन गया। तीन भागों में तीनों क्या है? त्रिभुज है। वो क्या बोना चाहता है? तीनों में बराबर बराबर क्षेत्रफल बोना चाहता है। तो ये देखो सभी क्या है? एक ही आधार पर, इस आधार पर बने हैं। जैसे पी क्यू आधार पर ये बना है ना, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? एरिया ऑफ़ क्या हो जाएगा? ए पी क्यू का एक बटा में दो एरिया किसका? पूरे चतुर्भुज का, क्योंकि एक ही आधार पर बने त्रिभुज व क्षेत्रफल में ये संबंध होता है। ये वाला इसकी बात करें तो यदि एक त्रिभुज तो इसी प्रकार दूसरी फ़सल है जो ए एस पी और ये तो वो इस आधार पर बने हुए हैं तो वैसे ही हो जाएँगे सेम ही। तो किसान को जो एक फ़सल है ए बी पी क्यू में वो बो सकती है, दूसरी फ़सलों को फिर वो क्या करे, जो दूसरे दो भाग बच गए उसमें बो सकती है, क्योंकि ये एक ही चतुर्भुज के तीन भाग हैं और तीनों क्या है अलग अलग हैं। दूसरी फ़सल वो किसमें बो सकती है, त्रिभुज पी एस ए में और त्रिभुज ए क्यू आर में। एक इसमें होगी कि इसका क्षेत्रफल का हो गया, दो ये होगी, इनमें वो फ़सल बो सकती है। तो आपकी ये जो प्रश्नावली है नौ पॉइंट दो पूरी हुई, नौ पॉइंट तीन को अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।